कुम्बराशी ऐसी बाते सुनकर कान के परदेफ फड़ जाएंगे जुटा इल्जाम लगने वाला है आप पर नमस्कर दोस्तो जय भुलेनाथ दोस्तो आज का वीडियो कुछ अलग सा होने वाला है आज हम आपको एक दिन की नहीं बलकि पूरे तीन दिन की कुम्बराशी बहुष्चे बताने वाले है 25, 26 और 27 डिसंबर ये जो तीन दिन है आपके लिए किस तरह से रहने वाले हैं किस तरह के जुटे इल्जाम आपको इन दिनों में देखने को मिल सकते हैं विस्तार से जाने के दोस्तो अगर आपने हमारे चैनल ट्रेंडिक राशी बलको सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब जरू किजेगा दोस्तो आपके लिए आने वाली दिन बहुती अच्छे रहने वाले हैं आप अपने अच्छे स्वभाव से लोगों को काफी प्रभावित कर सकते हैं जो लोग प्रेम जीवन बिता रहे हैं वह अपनी क्रेटिविटी से अपने प्रियक का दिल जीतने में सफल रहेंगे आप अपने प्रेम जीवन में काफी आगे तक बढ़ेंगे शादी शुद्य जिन्दिगी में चल रहा तनाव दूर होगा काम के सिलसले में किये गए प्रयास सफल रहेंगे आपका भग्यों मजबुत रहेगा महनत के अनुसार उचित नतीजा मिलेगा कामकाज में आप ध्यान केंदरित कर सकते हैं बच्चों की तरक्य की खुशकबरी मिलने की संभवना भी बन रही हैं हाल में मिली सपलता या आमधनी के नई स्तुरोत के माध्यम से धन लाब होगा इस धन का सोच समझ कर प्रयोग किजीगा अपने स्वास का ध्यान रखना बेहद महतोपुर्ण है डॉक्टर के पास जाना भी अवशक हो सकता है सामची कारियों का अनदले लेकिन एकांत और आत्मनेरिक्षन के लिए समय निकाले सामने रशिपल के बात करें तो मेहनत अधिक करनी होगी इसका असर काफी सेहत पर देखा जा सकता है कुछ अच्छे मित्रों से मुलाकात हो सकती है जिससे के आपको फाइदा जरूर होगा मित्रों के साथ समय बिताना तो लाब करी होगा पर उन्तों मित्रों से किसी परकार की कोई सलह अभी के समय मत लीजेगा यदि आप खुद की बनाय हुई योजनाओं पर चलते हैं तो इससे आपको बड़ा आर्थिक लाब देखने को मिल सकता है दोस्तों आपका जो भी कारिय या फिर व्यावसा है उसमें यह जाननी की कोशिश करें कि आप उस व्यावसाय या फिर कारिय में किस मुकामत पर है और फिर सोचे कि आपको आगे क्या करना चाहिए दोस्तों आप बात करते हैं कौनसे बातों का ध्यान आपको रखना है उसके बारे में मिलने वाले लोगों पर आपका सकरत्मक प्रवा उपड़ेगा प्रेमी लोग भी अपने मन की बाते आसानी से अपने साथी को बता पाएंगे परिवार और मित्रों के साथ यदि कोई विवाद चल रहा है तो उस समस्या पर बाचित की जा सकती है किसी भी मुद्द्य को गंबिरता से लेना होगा तबी वह समस्या हल हो सकती है दोस्तों ओफीस और कारेक शेतर में आपको सपलता देखने को मिलेगी क्योंकि अपने मैनती कुछ अलग लेवल पर क्या है तो सपलता तो जाहिर इसी बात है दोस्तों कोई आपके सामने आपकी तारीव कर सकता है पुराने विवाद फिर से उबर कर सामने आ सकते है आपके ग्रहों में आत्म बुती और गहरेद्यन का योग है अपने रोजाना के कारेकरम से कुछ वाक्ते निकाले ताकि आप यह जान सके कि आप क्या है और आपको क्या करना है यह आपको सपलता हासिल करने में मदद करेगा कोई भी व्यक्ति है अपने जन्म से नहीं बलकि अपने कर्मों से महान बनता है दोस्तों अब बात करते ही कि 25, 26 और 27 डिसंबर इन तीन दिनों में किस तरह के जोटे इल्जाम आपके उपर लग सकते हैं विस्तार से जानेंगे ये तीन दिन थोड़े बहुत आपके लिए जो कि नुकसान दैक साबित हो सकते हैं आपके उपर बड़े-बड़े इल्जाम आपको अपने सामजिक शेतर से या फिर अपने रिस्तेदारों से या फिर आप जहां पर कारे करते हैं वहां से आपको देखने को मिल सकते हैं जो काम आपने किया ही नहीं जिसे आपने कोई काम क्या है और उसे अपने व्यावसेक शेतर में हो आपके उच्च अदिकारियों को या फिर कंपनी को लॉस होगा इस तरह का कोई भी कार्य आपने nähill क्या है फिर भी आपके ऊपर बड़ा इलजाम लगाया गया है जोटा इलजाम लगाया है तो ऐसे समय में आपको जोटे इलजाम को साबित करने की जरूरत है अगर आप साबित करेंगे तो ही उस खेतर में आप टिकेंगे वरना वहां से प्राब्लेम चल रहे हैं और अगर आपके जीवन में कोई प्राब्लम चल रही है यह फिर कोई परिशनी आपको बार बार सता रही है उसका हल अगर आप जोती शास्तर के अनुसार और कुंडले के अधर पर जानना चाते हैं तो आप हमसे संपर्क कर सकते हैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जो नंबर दिया गया है उस नंबर पर कॉल करें अथो वाट्सप मेंसेज करें हमर तरफ सरिपलाई जड़ से मिल जाएगा और आपके सभी प्रॉब्लेम परिशानियों का समाधान भी किया जाएगा तो चले अब बात करते हैं आपका धनर अशिपल कैसा रहेगा उसके बारे में अपने निरनाई सोथ समझ कर लिजिए कुछ समय अपने पार्टनर्स और करीवी साती के लिए निकाले व्यापार में आपके अनुभों आपको करियर में शिर्श पर ले जाएंगे दिन का लाब पुरी तरह से उठाने के लिए अपने समय को नियोजित करेगा दिन परसपरिक संपर्का और संचार से जुड़ा हुआ है लोगों से काम निकलवाने की कुछलता अब आपके लिए महतोपुन है और यह बहुत काम की चीज है इस कुछलता को विक्सित करने के लिए यह अच्छा समय है बस अहंकार से बचे आत्म ज्यान के कुछ चरण आपके कारण में है अपने रोजाना के शेड्यूल से समय निकल कर सुचे कि आप कहां है और भविशे में आप क्या पाना चाते है निसंदिह इससे आपको आने वाले हफ्तों में सपलता मिलेगी परिवर्तन मनुश्य के लिए आगे बढ़ने का एकमातर तरीका है इसलिए बदलाओं को खुशी से स्विकार करे करियर रशिपल के बात करे तो आपको अपनी कारे कुशलता को बढ़ाने की कोशिश करनी चाहिए इससे अगली बार जब आप नोकरी ढूंडेंगे तो आपको आसानी से होगी हाला कि फिलहाल आप अपने काम से संतुष्ठ है लेकिन भविशे में आचानक आपको नोकरी बदलने की जरूरत भी बढ़ सकती है इस समय अपने कम्यों को पहचाने से भविशे में आपको नोकरी ढूंडे में मदद मिलेगी समुह या कलब आपके अकरशन का केंदर होंगे जहां आप नए लोगों से मिलकर नए अउसर प्राप्त करेंगे नेटवर्किंग का प्रयोग करके आप और भी तरक्य कर सकते हैं अपने शुबचिंतकों को निराशन ना करे मेहनत और इमानदरी का बढ़िया सा प्रणाम भी इस समय आपको प्राप्त होने वाला है दोस्तों लवराशिपल की बात करें तो नए परिवेश या वातावरन में अपने अर्मभोजे आप किसी को भी लुभा सकते हैं पारिवारी संगर्श आपके लिए कष्ट का कारण बन सकता है किन्तों अपने पती या पत्नी या पार्टनर की चाहत आपको हर परस्तिती का सामना करने का सहस्परदान करता है सोच समझकर योजना बनाएं लोगों से मिले जुले वो अलग-अलग स्तानों पर जाए इससे आपको खुशी मिलेगी और अगर आप सिंगल हैं तो आपको कोई पसंद भी कर सकता है बस उनसे एक बार बात करके देखेगा आखिर में बात करते हैं आपका स्वास्तराशिपल के सर ही गा उसके बारे में आप जिन्हें प्यार करते हैं हो सकता है वो बिमार पड़ जाएं इस परिशाली में आप उनके साथ खड़े रहें और उनके हर तरह से काम आने की कोशिश कीजे तो दोस्तों कुछ इस तरह से आपका जगी कुम राशिपल रहने वाला है वीडियो में बताएं कि जानकारी जो की जोति शास्तर के अनुसार पंचा मननेस्ताओं के अनुसार और धर्म गरंतों के अनुसार दी गई है हमार उद्देश महत सूचना पहुंचा रहा है आप इससे सूचना ही तो लीजेगा इसके अतरिक अगर आप मानते हैं अपनाते हैं और इनका उपयोग भी करते हैं तो इससे पहले अपने नजदी के कुलपंडी से अवश्यस संपर करेगा आप चाहे तो ट्रेनिंग राशिपल से भी संपर कर सकते हैं कुंडले और इसमें मामूल यसा बदला हो सकता है तो दोस्तो आज की सुड़ो में बस इतना ही दोस्तो हमारी चैनल पर आपको इसी तरह राशिपल के लेटर वडियोज देखने को मिलेगी तो हमारी चैनल को सबस्क्राइब जरू किजेगा आज की सुड़ो में बस इतना ही मिलते ही दोस्तो